हेलो फ्रेंड्स, आज हम छठी क्लास की book a pact with the sun का सेकंड चैप्टर करेंगे, जिसका नाम है the friendly mongoose. The friendly mongoose कहानी विष्णु शर्मा के द्वारा लिखी हुई पुस्तक Panchtantra से ली गई है। इसमें विष्णु शर्मा ने बहुत सारी ऐसी कहानियाँ लिखी हैं जिससे हमें मित्र के फ़ायदे, मित्र से भेदभाव होना, ये बहुत सारी बातें हमें पता चलती हैं। इस कहानी में भी हमें ये मैसेज दिया गया है कि लुक बिफोर you leap, कुछ भी काम करने से पहले हमें सोच विचार करना चाहिए। यदि हम बिना सोच विचार किए कोई भी काम करते हैं तो उसमें हमें नुकसान हो सकता है, बाद में हमें पछताना पड़ सकता है। सो प्लीज़ थिंक ट्वाइस और थ्राइस बिफोर डूइंग एनीथिंग। कोई भी काम करने से पहले दो या तीन बार जरूर सोचें, तभी अपना काम आगे करें। कहानी को बताने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक कर दें और इस वीडियो को शेयर भी करें ताकि आपके दूसरे स्टूडेंट साथी वो भी इसको देख सकें। और रेड बेल आइकन को ज़रूर दबाएं ताकि आने वाली वीडियोज आपको मिल सके। तो आइए चलते हैं कहानी की ओर। इस कहानी में mongoose के बारे में बताया गया है कि किस प्रकार से mongoose बेवजह मारा जाता है और कैसे मारा जाता है, क्योंकि जो बात हमने सबसे पहले कही है कि बिना सोच विचार किए हुए कोई भी काम नहीं करना चाहिए। तो चलिए चलते हैं कहानी की ओर। एक बार एक फार्मर था, उसकी वाइफ, दोनों अपने एक स्मॉल सन, एक छोटे से बच्चे के साथ एक गांव में रहते थे। They loved their child very much. दोनों अपने बच्चे को बहुत प्यार करते थे। एक दिन क्या हुआ, फार्मर ने अपनी वाइफ से कहा, फार्मर किसान, और क्या कहा, we must have a pet, हमारे पास एक पालतू जानवर होना चाहिए। क्यों होना चाहिए? When our son grows up he will need a companion. जब हमारा बच्चा बड़ा हो जाएगा तो उसको एक कंपेनियन के, एक साथी की जरूरत पड़ेगी। और जो पेट, जो पालतू जानवर हम पालेंगे वो हमारे बेटे का क्या होगा, कंपेनियन होगा, साथी होगा। फार्मर की वाइफ ने ऐसा सुना और उसने फार्मर के इस आइडिया को बहुत लाइक किया कि हाँ अच्छा विचार है, I like it.
एक शाम को क्या हुआ, किसान एक टाइनी मंगूज, टाइनी मंगूज एक छोटे से बेबी मंगूज को लेकर के घर पर आया और वाइफ कहने लगी, it's a baby mongoose, अरे ये तो बहुत प्यारा छोटा सा बच्चा है मंगूज, नेवला, और जल्दी ही ये बहुत बड़ा हो जाएगा। आपने देखा होगा अक्सर जो पशुओं के बच्चे हैं, गाय का बछड़ा, गाय की बछिया, एक दो महीने में ही काफ़ी बड़ी हो जाती है। सभी जानवरों के बच्चे ऐसे ही होते हैं। इंसान को ग्रो अप होने में, इंसान को बड़ा होने में बहुत समय लगता है। तो फार्मर की वाइफ कहती है कि it's a baby mongoose, छोटा सा बेबी मंगूज है और जल्दी ही बहुत बड़ा हो जाएगा, और ये क्या होगा, हमारे बेटे का फ्रेंड होगा, हमारे सन का अच्छा दोस्त होगा। समय के साथ साथ जो बेबी इनका था फार्मर और उसकी वाइफ का जो बच्चा था वो भी बड़ा होने लगा और मंगूज भी बड़ा होने लगा। और मंगूज फाइव और सिक्स मंथ, पाँच या छः महीने लगे होंगे, ये फुली ग्रोन हो गया, अपने फुल साइज में आ गया। जैसे एक आप एक नेवलों को देखते हो जब वो बड़ा हो जाता है उसी साइज में ये आ गया और बड़ा प्यारा लगने लगा, वेरी लवली। इसकी दो आंखें जो ब्लैक थी वो शाइन करती थी, शाइनिंग ब्लैक आईज थी, और इसकी टेल बुशी टेल थी, हल्के हल्के बाल होते हैं, वैसे तो पूरी बॉडी पे ही मंगूज के बाल होते हैं, तो पूंछ पे थोड़े से ज़्यादा होते हैं। तो इसकी टेल कैसी थी, बुशी टेल थी। और फादर और उसकी जो वाइफ है, जो फार्मर है और जो उसकी वाइफ है, वो अपने बेटे को, अपने बेबी को अभी भी पाल रहे हैं, क्योंकि उनका बेबी अभी छोटा ही है। वो क्रेडल में, पालने में ही रहता है, स्लीपिंग, सोता रहता है, और फिर क्राइंग, रोता भी रहता है, क्योंकि वह अभी बच्चा ही है। पाँच छः महीने में कोई बच्चा इतना बड़ा नहीं होता। और एक दिन क्या हुआ, फार्मर की वाइफ ने फार्मर को कहा कि मैं मार्केट जाना चाहती हूँ, I wanted to go market. उसने अपनी बेबी को फीड किया, अपने बच्चे को, उसको दूध पिलाया, जो खिलाना पिलाना था वो किया, और उसको क्रेडल में पालने में सुला दिया। और फिर एक बास्केट ले ली, क्योंकि मार्केट में जाते हैं ग्रोसरी का सामान लेकर के आते हैं, ग्रोसरी शॉपकीपर के पास जाते हैं और उससे हम लोग भी सामान लेकर के आते हैं, तो हम कुछ थैला, कोई बास्केट लेकर के ज़रूर जाते हैं। तो फार्मर की वाइफ ने एक बास्केट ली और जाते हुए अपने पति को कहने लगी, I am going to market, the baby is sleeping in the cradle. बच्चा जो है वो क्रेडल में, पालने में सो रहा है। So please keep an eye on him, उसका ध्यान रखना, उस पर नज़र रखना। Keep an eye on him, उसका पूरा ध्यान रखना। Because, ऐसा क्यों कहा उसने?
उसने ऐसा इसलिए कहा क्योंकि वो अपने बेटे को मंगूज के साथ अकेला नहीं छोड़ना चाहती थी। She didn't like to leave alone her son with mongoose. Mongoose के साथ अपने बेटे को अकेला छोड़ना उसे पसंद नहीं था। लेकिन फार्मर ने कहा, you need not to be afraid, डरने की कोई बात नहीं है। जो मंगूज होता है वो एक फ्रेंडली एनिमल है, एक अच्छा दोस्त होता है, और ये मंगूज तो बहुत प्यारा है, उतना ही प्यारा है जितना कि हमारा बेबी, जितना कि हमारा बच्चा। और अपनी पत्नी को कहता है कि तुम्हें पता भी है कि मंगूज और हमारा बेबी बहुत अच्छे बेस्ट फ्रेंड्स हैं। और तब वाइफ मार्केट चली गई। अब घर में कौन-कौन है? छोटा बेबी, मंगूज और फार्मर। अब फार्मर सोचता है कि मेरे पास घर पे करने को कोई काम तो नहीं है। तब ये खेतों में निकल जाता है अपने, क्योंकि इसके फील्ड्स जो थे वो बहुत नज़दीक थे, ज़्यादा दूर नहीं थे। और जब खेतों से वापस आता है तो रास्ते में अपने फ्रेंड्स के साथ बातचीत करने लगता है। इसके फ्रेंड्स मिल जाते हैं और यह घर पर पहुंचते पहुंचते बहुत लेट हो जाता है, अर्थात घर पहुंच ही नहीं पाता। घर पे कौन पहुंचता है? फार्मर की वाइफ ने अपनी शॉपिंग को फिनिश किया, जो शॉप करना था उसको करके मार्केट से ये वापस आ गई। और मार्केट से जब वापस आई तो इसके हाथ में क्या था? ग्रोसरी से भरी हुई एक बास्केट थी जो ये लेकर के गई थी। इसने देखा मंगूज गेट पे, दरवाजे पे वेट कर रहा है। ये मंगूज का नियम था कि जब भी फार्मर या उसकी वाइफ बाहर जाती थी तो ये उनकी वेट करता था, और जैसे ही वो आते थे एकदम से इनकी तरफ भागता था इनका welcome करने के लिए। ये एक कस्टम था, एक परंपरा थी इसकी, एक नियम था मंगूज का। तो मंगूज ने जैसे ही फार्मर की वाइफ को देखा वह इसकी तरफ भागा। अरे ये क्या हुआ? फार्मर की वाइफ एकदम से चौंक गई। क्या देख करके? जो मंगूज है उसके पाज, उसके पंजे और उसका मुंह ब्लड से सना हुआ था, खून लगा हुआ था उसके पंजों पे, उसके मुंह पे, और एकदम से बेहोश ही होने वाली थी। फार्मर की वाइफ घबरा गई और क्या कहने लगी कि you are a wicked animal, तुम एक बहुत गंदे एनिमल हो। You have killed my baby, मेरे बेबी को मार दिया तुमने। कुछ नहीं सोचा वाइफ ने, सोचा कि इसने तो मेरे बेबी को मार दिया। बहुत गुस्सा हो गई, गुस्से में अंधी हो गई, ब्लाइंड विद रेज। और वो पूरी की पूरी बास्केट जो हाथ में थी वो मंगूज के ऊपर दे मारी।
और एकदम से भाग गई अंदर अपने बेटे को देखने कि इसने तो मेरे बेटे को मार दिया। लेकिन जाकर के क्या देखती है कि इसका बेबी तो पालने में सोया हुआ है और वहीं पास में एक snake. What is the colour of the snake? Black colour. काले रंग का एक सांप वहां पर टुकड़े टुकड़े होकर के पड़ा है। वहां पर ब्लड चारों तरफ स्प्रेड है, बिखरा हुआ पड़ा है। ओ my God, what I have done, ये मैंने क्या कर दिया। अब वाइफ को पूरी बात समझ में आ रही है कि mongoose ने तो मेरे बेटे को सांप से बचाया है, सांप को mongoose ने मारा है और सांप को मारते वक्त ब्लड mongoose के मुंह और पंजों पर लग गया। तुरंत भाग करके बाहर आती है और mongoose को देख करके कहती है कि मैंने क्या कर दिया, अरे मैंने तुम्हें मार दिया, मैंने सोचा ही नहीं। लेकिन mongoose तो तब तक मर चुका था। और इस प्रकार से फार्मर की वाइफ अब रिपेंट कर रही है, पछता रही है। तभी बच्चे के रोने की आवाज आती है। रोती हुई फार्मर की वाइफ अपने आंसू को पूछती है और अंदर चली जाती है। इस प्रकार से हमने देखा कि यदि हम बिना सोच विचार किए कोई काम करते हैं तो बाद में बहुत पछताना पड़ता है, जैसे कि फार्मर की वाइफ को पछताना पड़ा। I hope आपको पूरी कहानी समझ में आ गई होगी। तो आप मेरी वीडियो को लाइक अवश्य करें, कोई डाउट है तो कमेंट बॉक्स में जाएं और उसमें कमेंट करें। Thank you, have a nice time.